Welcome to this competitive series. तो आज हम यहाँ पे नया चैप्टर उठाने वाले हैं और जिसका नाम है, एक टॉपिक है जिसका नाम है परसेंटेज। तो इस पे काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम्स में, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उनमें आते हैं ऐसे क्वेश्चंस। तो सबसे पहले डेफिनेशन, उसके बाद बिल्कुल क्वेश्चंस भी देखेंगे। सबसे पहले परसेंटेज, ठीक है, तो परसेंटेज हम कैसे डिफाइन करेंगे? परसेंटेज को हम बोलते हैं कि परसेंटेज मीन्स पर हंड्रेड और फॉर एवरी हंड्रेड, यानी हम कोई भी चीज़ देखते हैं वो हम पर हंड्रेड, यानी उसको हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, क्या आगे देखेंगे, यानी हम उसको क्या नापते हैं कि पर हंड्रेड में नापते हैं। तो इस तरह ये उसी को हम परसेंटेज कहते हैं। तो जनरली तो ये जो परसेंटेज है ये हम रिप्रेजेंट यानी दिखाते हैं, इसकी सिंबल जो है वो इस तरह है, तो इसको हम परसेंटेज बोलते हैं। तो यही है इसकी डेफिनेशन। और उसके बाद फिर परसेंटेज, ये तो यही डेफिनेशन है यहाँ पे। और उसके बाद हम पढ़ेंगे कुछ रूल उसकी परसेंटेज कैसे निकालते हैं, क्या फार्मूला है इसके लिए और कैसे करते हैं। Basic rules related to percentage, यानी परसेंटेज को करने के लिए क्या रूल्स हमें याद रखने हैं जो बेसिक है, ठीक है। To convert a percent in fraction, हमें अगर कोई परसेंटेज दी गई हो, ठीक है, अगर हमें उसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, we divide it by hundred and remove the percent sign. Just example, अगर मेरे पास यहाँ पे फाइव परसेंट दिया गया है, मुझे इसको कन्वर्ट करना है फ्रैक्शन में, मुझे बताना है कि ये कितना फ्रैक्शन हो सकता है, ठीक है। तो उसके लिए मुझे क्या करना है, फाइव नंबर वैसे ही लिखना है, वापस लिखना है और डिवाइड करना है यहाँ पे हंड्रेड, और जो परसेंट साइन है इसको क्या ख़त्म करना है, यानी इस परसेंट के बदले वही तुम बोलते हैं कि पर हंड्रेड, इस परसेंट के बदले हम यहाँ पे हंड्रेड डाल देंगे, तो यही इसका फ्रैक्शन फॉर्म है। और उसके बाद अगर इसका डिवाइड हो सकता है तो हम करेंगे, जैसे यहाँ पे मैं करूँगा five one five two five zero which is implies to one by twenty, तो फाइव परसेंट की जो फ्रैक्शन फॉर्म है वो वन बाई ट्वेंटी है। और इसी तरह फॉर एग्जांपल हमारे पास 0.3 एक डेसिमल फ्रैक्शन परसेंटेज दी गई है, ठीक है। अब हमें इसको करना है कन्वर्ट की, देखना है कि ये कितना फ्रैक्शन है, बिल्कुल जो हमें यहाँ पे किया वही यहाँ पे भी करेंगे, 0.3 डिवाइड बाय करेंगे 100, क्योंकि परसेंट के बदले यहाँ पे 100 आएगा, और फिर उसके बाद सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे ये 3 डिवाइड बाई थाउजेंड आएगा। तो इसी तरह हमने तीसरा पार्ट भी इसी तरह करेंगे। तो ये है रूल कि अगर आपके पास क्या है, अगर आपके पास है ऑलरेडी परसेंटेज दी गई हो तो आप उसको फ्रैक्शन में इजीली कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। और अब इसके बाद क्या है कि find a percentage of a number. अगर हमें अब किसी नंबर की परसेंटेज निकालनी है, हमें बतानी है कि फॉर एग्जांपल हमारे पास कोई नंबर दिया गया है, हमें बोल, बोल रहा है कि ये इसकी, इसका कितना परसेंटेज है, तो उसके लिए आपको बस सिंपल क्या है याद रखना है कि हमें पता है परसेंटेज, ठीक है, Percentage is equal to हमें जितना जिसका निकालना होगा, ठीक है, उसको मैं जनरली एक्स लिखूंगा, डिवाइड बाय हमारे पास टोटल कितना है, ठीक है, मैं यहाँ पे टोटल लिखूंगा, इंटू हो गया हंड्रेड। जस्ट एग्जांपल मैं मार्क्स ले ले लूँ कि मार्क्स उनके लिए एग्जांपल ले लूँगा, और जिस तरह हम बोलते हैं कि फॉर एग्जांपल किसी के 460 मार्क्स आए आउट ऑफ 500, ठीक है, तो इंटू हंड्रेड, यानी हमें दिखानी है कि परसेंटेज कितना है, 460 500 कितना परसेंटेज है। तो हम इस तरह करेंगे, जितने हमें आए हैं या जितना जिसको हमें निकालना है वो लेंगे 460 डिवाइड बाय करेंगे 500, ठीक है, टोटल हमारे पास, और मल्टीपल करेंगे 100, तो इससे हमारे पास परसेंटेज आएगी। अगर हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे विच कम्स टू 92 परसेंटेज, तो उसका मतलब है उसके पास 92 परसेंटेज है। ये हमें फार्मूला है परसेंटेज को निकालने के लिए। यहाँ पे याद रखना है ऊपर हमें जिसका निकालना हो या जिसका दिया गया हो टोटल कितना है हमारे पास, और मल्टीपल करेंगे 100, तो इस तरह हम कोई भी क्वेश्चन इजीली कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हमारे पास क्या है, एक एग्जांपल दी गई है, इसमें ये बोल रहा है कि हमें बताना है 12% ऑफ 1200 कितना है, ठीक है, हमें बता रहा है कि 12% ऑफ 1200 कितना है। मैंने अभी बताया कि हम 12% को लिख सकते हैं 12 डिवाइड बाई 100, क्योंकि अगर परसेंटेज के फॉर्म है तो हम उसको फ्रैक्शन के फॉर्म में इस तरह लिख सकते हैं। ऑफ के बदले हम मल्टीपल लगाते हैं इंटू 1200, सही बात है। तो यहाँ पे हमारे पास सॉल्व करने पे which is equal to one four four, तो 144 हमारे पास आंसर आता है। या मैं इसको ऐसे भी कर सकता हूँ, ऊपर जिस तरह मैंने यहाँ पे फार्मूले लिख ली, ठीक है, तो अगर मैं इस तरह इसको कर लूँ, यहाँ पे क्या हो जाएगा, परसेंटेज तो मुझे दी गई है, ठीक है, परसेंटेज तो मेरे पास है 12 इज इक्वल टू, ठीक है, मुझे नहीं पता है कि पता है कि कितने कितना है ये, तो उसके बाद एक्स टोटल तो मुझे पता है कितना है, वो वो 1200 है, ठीक है, इंटू करूँगा 100 यहाँ पे, यहाँ से मैं पहले इसको ख़त्म करूँगा, which implies 12 into twelve is equal to x. बस आपको सिर्फ बेसिक कंसेप्ट याद रखना है और उसके बाद क्वेश्चन इसी में अरेंज करके आते हैं, और आप इसको इस तरह भी कर सकते हो, इस तरह भी कर सकते हो, अपनी मर्जी, कंसेप्ट बाकी सेम है। उसके बाद हम कुछ आगे फार्मूले पढ़ेंगे, ठीक है, ये इन इन पे बेसिस क्वेश्चंस आए हैं ऑलरेडी, जो कि मैंने यहाँ पे इस लेक्चर में ऐड किए हैं, तो हम देखेंगे पहले फार्मूले और उसके बाद हम उन क्वेश्चंस को करेंगे आराम से, ठीक है। रेट परसेंटेज, अगर हमें किसी की रेट परसेंटेज निकालनी, एक तो हो गया परसेंटेज, वो तो मैंने अभी ऊपर दिखाया, दूसरा हो गया कि रेट परसेंटेज यानी कि किस परसेंटेज हिसाब से ये ऊपर या नीचे जाता है, ठीक है। तो अगर हमें वो निकालना है तो हम देखेंगे रिजल्ट कितना है, यानी हमारे पास रिजल्ट परसेंटेज कितनी है, डिवाइड बाय हमें ओरिजिनल नंबर करना है, इंटू करेंगे हंड्रेड, तो इस तरह से हमें रेट परसेंटेज आएगी। उसके बाद क्या है, अगर हमें इंक्रीज्ड परसेंटेज बतानी है, हमें बतानी कि इंक्रीज परसेंटेज कितना हो गया है। यहाँ पे ये चीज़ याद रखो फिर से, ये परसेंटेज नहीं है बल्कि ये इंक्रीज्ड परसेंटेज है, हमें बताना है कि परसेंटेज कितना इंक्रीज हो गया है। तो उसके लिए क्या दिखना है, क्या इंक्रीमेंट, यानी इंक्रीमेंट कितना हो गया। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे पास कोई आ, पहले कोई कुछ चीज़ था three point for example five था और ये चला गया फॉर एग्जाम्पल थ्री पॉइंट फाइव रुपीज़ था या कोई भी वेट था, तो ये सिक्स के जी पे गया, ठीक है। तो आप मुझे बताना है कि किस, यानी क्या, किस रेट से इंक्रीज हो गया, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, मैं देखूँगा इंक्रीमेंट कितना हो गया है। अगर मैं देखूँ तो 2.5 इंक्रीमेंट हो गया है, डिवाइड बाय ओरिजिनल कितना था पहले 3.5 इंटू करूँगा 100, तो मुझे इंक्रीमेंट यानी इंक्रीज्ड परसेंटेज आएगी। इस तरह ये करते हैं और इसी तरह डिक्रीज्ड परसेंटेज भी इसी तरह करते हैं। हमें डिक्रीमेंट देखना, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास 5 था, ये चला गया 2 पे, तो हमें मुझे देखना है कि डिक्रीज्ड परसेंटेज कितना है, वो आएगा कितना, कि हमें देखना है कि डिक्रीमेंट कितना हो गया है, 3 हो गया है, डिवाइड बाय ओरिजिनल क्या था 5 था, इंटू करूँगा यहाँ से 100, तो मेरे पास डिक्रीमेंट परसेंटेज आएगी। ये इस तरह क्वेश्चन है। और मैं फिर से बताऊँ, ये हम इस तरह नहीं जिस तरह हम परसेंटेज निकालते थे ये उस तरह नहीं, बल्कि ये थोड़ा डिफरेंट है, इंक्रीमेंट परसेंटेज और डिक्रीमेंट परसेंटेज और रेट परसेंटेज, और इस पर क्वेश्चंस बिल्कुल आए। और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, what percent of 120 is 90, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन बोल रहा है कि जो 90 है वो 120 का क्या परसेंट है, परसेंटेज निकालनी है हमें, कितना क्या निकालनी है, परसेंट। मैंने अभी अभी बोला कि परसेंटेज, ठीक है, जनरली हम ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं, इज इक्वल टू हमें जिसका निकालना हो, यानी जो हमारे पास है 90 है, ठीक है, टोटल कितना है 120 है, इंटू करूँगा यहाँ से 100, ठीक है, तो ये जीरो और ये जीरो कैंसिल होके मुझे यहाँ पे कैलकुलेशन करने पे 75% आता है, ठीक है। तो इस तरह मैं इसको कैलकुलेट कर सकता हूँ। उसके बाद हमारे पास और एक है कि अभी हमने ऊपर पढ़ लिया, अगर हमारे पास फ्रैक्शन था, सॉरी परसेंटेज था, ठीक है, अगर हमारे पास परसेंटेज था तो हमने उसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया, ठीक है, तो आ, कैसे आ, मैंने हमने फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया, डिवाइड करके, ठीक है। अगर अब हमारे पास क्या है, फ्रैक्शन एज ए परसेंटेज, अगर हमारे पास अब फ्रैक्शन दिया गया है, ठीक है, अब हमें उसको क्या करना है, परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, तो बिल्कुल उसका उल्टा हो जाएगा। अगर हमने यहाँ पे डिवाइड किया था तो यहाँ पे मल्टीपल हो जाएगा, यानी फ्रैक्शन से, ठीक है, फ्रैक्शन से हमें कहाँ से कन्वर्ट करना है, मल्टी परसेंटेज में करना है, तो यहाँ पे हम मल्टीपल करेंगे यहाँ पे इस वक्त। अगर मेरे पास क्या थ्री बाई फोर है, मुझे देखना है कि ये कितना परसेंटेज है, तो मैं इसको डायरेक्टली क्या करूंगा, मैं three by four multiple by hundred करूंगा, which comes to seventy five percentage. इसी तरह यहाँ पे फॉर एग्जांपल मेरे पास 0.4 है, ये हमें फिर से फ्रैक्शन है, क्योंकि 0.4 मैं शायद 1 पॉइंट, ऐसे भी लिख सकता हूँ, 4 डिवाइड बाई 10 भी लिख सकता हूँ, क्योंकि ये भी एक है, इसी तरह 0.44 बाई 10 भी लिख सकता हूँ, ठीक है, तो ये भी एक फ्रैक्शन ही है। अगर मुझे ये यहाँ पे फ्रैक्शन है, मुझे क्या करना है, इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, मैं तो मैं लिखूंगा 0.4 इंटू करूंगा यहाँ पे मैं 100, ठीक है, विच कम्स टू 40%। तो इस तरह ये क्वेश्चन है। और इसके बाद हम आगे पढ़ेंगे, यहाँ पे एग्जांपल मैंने एक और रखी है, यहाँ पे what is the percentage form of zero point five, sorry zero point one five, zero point one five जो कि यहाँ पे एक फ्रैक्शन है, ठीक है, इसकी हमें क्या बतानी है, परसेंटेज फॉर्म बतानी है, परसेंटेज कैसे कर सकते हैं। ये हमारे पास अभी फ्रैक्शन है, तो मैंने अभी कहा अगर हमारे पास कोई फ्रैक्शन होगा तो उसको हम परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, मल्टीपल करते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा zero point one five into hundred कर दूंगा सिंपली, ठीक है, which comes to zero zero five one, point यहाँ पे दो के बाद है तो टू जीरो के बाद आएगा, which comes to fifteen percent, तो यहाँ पे 15% आ रहा है। तो इस तरह ये क्वेश्चन है। और अब हम आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे बिल्कुल एक सिंपल क्वेश्चन है, उतना मुश्किल नहीं है। यहाँ पे if 23 percent of A is 46, अगर हमारे पास कि 23 परसेंट ठीक है आ, किसी चीज़ का था, हमें पता नहीं है हमें टोटल कितना था, वो ए यानी ए का यहाँ पे इसलिए वो कितना है 46 है। 23 percent of A is equal to 46, हमें फिर बताना है कि ए कितना हो सकता है, ठीक है। बिल्कुल हम दो तरीके से कर सकते हैं। यहाँ पे मैं पहले लिखूंगा 23, यहाँ पे परसेंट है, इसको फ्रैक्शन कन्वर्ट करूंगा, डिवाइड बाय हंड्रेड करूंगा, ऑफ के बदले इंटू यहाँ पे आएगा, ए तो मुझे नहीं पता है, into A is equal to forty six, यहाँ पे वन इक्वेशन वन वेरिएबल आएगा, तो इसको मैं सॉल्व करने में बिल्कुल मेरा आंसर आएगा, ठीक है। या मैं इस तरह भी कर सकता हूँ, मुझे पता है कि परसेंटेज इज इक्वल टू हमें कितना यानी किसका निकालना था, यानी कितना दिया गया गिवन जिसको बोलते हैं, या एक्स में लिखूंगा डिवाइड बाय टोटल, ठीक है, इंटू करूँगा हंड्रेड। यहाँ पे मुझे परसेंटेज ऑलरेडी दी गई है, वो है ट्वेंटी थ्री परसेंट, ठीक है, इज इक्वल टू मुझे नहीं पता है कि एक्स यहाँ पे एक्स हमें दिया गया है कि ट्वेंटी थ्री परसेंट है, जो इसका है वो फोर्टी सिक्स है, तो यहाँ पे फोर्टी सिक्स लिखूंगा। टोटल मुझे नहीं पता है कि टोटल कितना है, उसके बदले मैं ए यहाँ पे लिखूंगा क्योंकि ए इसने बोला है, ठीक है, इंटू करूँगा हंड्रेड, और यहाँ से भी यही इक्वेशन आएगी, A is equal to forty six divide by twenty three into hundred, ठीक है। अगर मैं इसको सिंप्लीफाई यहाँ से कर लूँ तो two A is equal to two hundred, और यहाँ पे भी मैं वही कर सकता हूँ, A is equal to forty six into hundred, ठीक है, divide by twenty three, twenty three twenty two, तो यहाँ से भी मेरे पास वही आंसर आएगा। बस देखना कि समझना कि क्वेश्चन किस तरह है, और आप फार्मूला यूज़ करके या डायरेक्टली यहाँ से यूज़ करके आप इसको सॉल्व कर सकते हो। उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट है, सिंप्लीफाई करना है। बिल्कुल ये इसी तरह जिस तरह मैंने ये इक्वेशन बनाई है, बिल्कुल इसी तरह ये इक्वेशन भी आ रही है। वो ये है कि थर्टी फाइव परसेंट, ठीक है, ऑफ एक्स, ये मैं लिख लूँगा यहाँ पे x is equal to three by four of, यहाँ पे थोड़ी बड़ी इक्वेशन है, ऑफ फोर्टी एट, ठीक है, प्लस सिक्सटी टू। देखो ये चीज़ें ऑफ या बाकी बाकी चीज़ें हम बड़ मास में पढ़ रहे हैं, तो इसका मतलब क्या होता है और सबसे पहले कौन हम सॉल्व करते हैं उसमें बिल्कुल ये सीक्वेंस में पढ़ेंगे। यहाँ पे थर्टी फाइव परसेंट, ठीक है, थर्टी फाइव परसेंट को मैं फ्रैक्शन में कन्वर्ट करूँगा तो हंड्रेड आएगा। ऑफ के बदले मैं यहाँ पे इंटू लगाऊंगा, x is equal to three by four into eight आएगा, सॉरी इंटू फोर्टी एट यहाँ पे, ऑफ के बदले इंटू और फोर्टी एट प्लस सिक्सटी टू। तो यहाँ पे मैं सॉल्व करने पे इसको ऐसे सॉल्व करूँगा, ठीक है, तो this comes to x is equal to three into twelve, three two six, thirty six plus sixty two divided by thirty five, यहाँ पे इंटू हंड्रेड आ जाएगा। यहाँ पे हंड्रेड यहाँ पे डिवाइड था तो यहाँ जाएगा, मल्टीपल को जाएगा, ठीक है, इस सबको, और यहाँ पे डिवाइड बाई थर्टी फाइव है। तो इसको फर्दर सॉल्व करने पे मैं अगर यहाँ पे इसको सॉल्व कर लूँ तो which comes to eight ninety eight into hundred divide by thirty five, तो सॉल्व करने पे मेरे पास इसका वैल्यू, इसका आंसर आएगा। ये आप इसके आगे खुद कर सकते हो, बिल्कुल ईजी है।
और तो इसी तरह हमारे पास और एक क्वेश्चन यहाँ पे नाइन, ये भी यही इसी प्रकार का क्वेश्चन है, यहाँ पे मैं कर लूँगा, ठीक है। ये five whole one by two है ऑफ टू हंड्रेड फोर्टी है is equal to one hundred fifty percent of x. यहाँ पे हमें एक्स का वैल्यू बताना है, तो वही करना है जो हमने अभी तक इस क्वेश्चन को किया वो इससे पहले। इसको मैं पहले क्या करूँगा, इम्प्रॉपर में, ये मिक्सड में है तो इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करूँगा। Five two ten eleven, eleven by two into of के बदले इंटू आएगा two hundred forty is equal to one hundred fifty. इसको कन्वर्ट करूँगा फ्रैक्शन में तो मैं डिवाइड करूँगा हंड्रेड से, ऑफ के बदले इंटू आएगा एक्स। यहाँ से ये ज़ीरो ये ज़ीरो कैंसिल, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ से और काट लूँ two three two five, five two ten five three, eleven by two, यहाँ से भी मैं टू से इसको डिवाइड कर सकता हूँ, two one two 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 zero, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे इसको फिर से लिख लूँ अच्छे से, अलेवन इंटू वन टू ज़ीरो, यहाँ से टू आएगा डिवाइड बाई थ्री आएगा इज इक्वल टू एक्स। तो सॉल्व करने पे मेरे पास इसका आंसर आएगा इजीली, ठीक है। तो इसका आंसर आप बिल्कुल आप कमेंट सेक्शन में कर लीजिए कि इसका आंसर क्या आ रहा है, बाकी यही ऐसे ही करना है। और उसके बाद हमारे पास टेंथ क्वेश्चन है। तो टेंथ क्वेश्चन में क्या बता रहा है, in school there are twelve hundred students, यानी हमारे पास टोटल दिया गया है कि टोटल स्टूडेंट्स हमारे पास कितने हैं वो तो हमें दिए गए हैं, ठीक है। और उसके बाद क्या बोल रहा है, if the percentage of boys is sixty, ठीक है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, उतना मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। यहाँ पे मैं अगर लिख लूँ इसको तो हमारे पास जो टोटल है, ठीक है, टोटल यहाँ पे हमारे पास ट्वेल्व हंड्रेड स्टूडेंट्स हैं total. If the percentage of boys is sixty, जो बॉयज़ की जो परसेंटेज है वो सिक्सटी, सिक्सटी परसेंटेज है ऑब्वियसली, तो गर्ल्स की कितनी होगी, क्योंकि हंड्रेड से होती है, पूरे हंड्रेड हम देख रहे हैं तो उनकी फोर्टी परसेंटेज होगी। Then find the number of girls, हमें गर्ल्स की यानी उनका परसेंटेज हमें पता चल गया है फोर्टी है, क्योंकि जब बॉयज़ का सिक्सटी होगा तो गर्ल्स का ऑब्वियसली फोर्टी होगा, क्योंकि हंड्रेड में देखते हैं। तो हमें बताना है कि गर्ल्स कितनी होगी, तो दैट मीन्स कि हमें देखना है फोर्टी परसेंट ऑफ ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक है, यानी फोर्टी परसेंटेज हमें ट्वेल्व हंड्रेड देखना है कि वो कितना है। हम डायरेक्टली इसको कर लेंगे forty divide by hundred into of के बदले twelve hundred, this cancel zero four two eight four one four, that implies four hundred eighty girls. तो इसका मतलब है इस स्कूल में जो लड़कियां पढ़ रही हैं वो four hundred eighty which implies to four hundred eighty B part इसका सही आंसर, ठीक है। और उसका मतलब बाकी जो है वो बॉयज़ हैं, और आप उनको अगर दो ऐड करोगे तो बिल्कुल आपके पास ट्वेल्व हंड्रेड आएगा।
तो यहाँ पे मैंने एक, एक, एक और क्वेश्चन यहाँ से उठाया है। ये बिल्कुल एक एसएससी में एग्जाम ये एक क्वेश्चन आया था, <clears throat> बिल्कुल सिंपल बेसिक क्वेश्चन है। तो परसेंटेज में ऐसे क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं और आए भी हैं। यहाँ पे मैं इसको सॉल्व करूँगा। यहाँ पे बोल रहा है कि the population of seven villages is shown in the following. सात विलेज की जो पॉपुलेशन वो हमें यहाँ पे इस पाई चार्ट में दी गई है, बट हमें परसेंटेज दी गई है। और यहाँ पे साथ साथ क्या गया है, if total population of all villages six sixty thousand, जो टोटल विलेजों की जो पॉपुलेशन है वो सिक्सटी थाउजेंड है, ठीक है। तो हमें बतानी कि population of G, village G जो है उनकी पॉपुलेशन क्या है। तो अगर मैं यहाँ पे देखूंगा, यहाँ पे अगर आपको अच्छी तरह मैं इसको थोड़ा जूम इन करूँगा, यहाँ पे पॉपुलेशन जो विलेज जी है, ठीक है, उनकी जो परसेंटेज है वो फिफ्टीन है, फिफ्टीन परसेंटेज है। तो मुझे क्या निकालनी है कि मुझे उनकी पॉपुलेशन निकालनी है, that means to fifteen percent of sixty thousand, ठीक है। मुझे फिफ्टीन परसेंट किसका निकालना है, सिक्सटी, क्योंकि टोटल हमारे पास यही है। तो बिल्कुल इसको फिर से करने के दो तरीके हैं, आंसर तो सेम आएगा, वो तो सेम ही आते हैं, लेकिन दो तरीके। एक तो मैं डायरेक्टली यहाँ से कर लूँगा फिफ्टीन, ठीक है, डिवाइड बाय हंड्रेड इसको कन्वर्ट करूँगा, ऑफ के बदले यहाँ पे मैंने परसेंट के बदले डिवाइड बाय हंड्रेड आएगा क्योंकि फ्रैक्शन में इसको कन्वर्ट कर दिया, इंटू ऑफ के बदले इंटू आएगा सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है, one is ten hundred thousand ten thousand sixty thousand, यहाँ से ये कैंसिल। उसके बाद मैं इनको मल्टीपल करूँगा आपस में, this comes to fifteen into six double zero, this comes to zero six five thirty three six one plus three हो गया nine, which comes to nine thousand population है विलेज की, और यहाँ पे इसका आंसर भी यही है नाइन थाउजेंड, थर्ड पार्ट इसका सही उत्तर है, ठीक है। तो इसके बाद हम इसके और क्वेश्चंस देखेंगे, वो इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो तब तक आप प्रैक्टिस कर लीजिए इन क्वेश्चंस की।